नमस्कार प्यारे बच्चों। तो देखिए आज जो हम लेके चलेंगे क्लॉक घड़ी को, काफ़ी बच्चों को परेशानी आती है कि जो दर्पण पर आधारित प्रश्न होते हैं उनको कैसे सॉल्व करें। लेकिन आज ये वीडियो देखने के बाद कभी भी आप जो दर्पण से पूछे जाएंगे क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होने वाला आपसे। देखिएगा यहाँ पे दो कंडीशनें होती हैं दर्पण लगाने के लिए, दो कंडीशन होती हैं। पहली कंडीशन है कि लंबवत। लंबवत का मतलब है ये आपको लाइन दिख रही है सीधे ऐसे खड़ा होगा, इस तरीके से अगर मिरर लगा हुआ है तो वो लंबवत है, ठीक है। अगर लंबवत है तो देखिए क्या करते हैं कि जैसे यहाँ पे बारह बज रहे हैं, बारह है यहाँ एक है, अंक तो ऐसे ही रहेंगे, लेकिन अगर यहाँ हम अगर दर्पण लगा देते हैं, ये वाला दर्पण लगा देते हैं तो क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करें या कितना दिखाई देगा। तो पहली बात तो ये याद रखिएगा, अगर दर्पण आपका इस तरीके से लगा हुआ है, तो लंबवत लगा हुआ है, तो इसमें जो चेंज होना होता है आपके लेफ्ट राइट चेंज होते हैं। क्या चेंज होते हैं? लेफ्ट राइट चेंज होते हैं, लेफ्ट राइट चेंज। अब लेफ्ट राइट चेंज कैसे होंगे? जो हमारे लेफ्ट में है वो राइट में दिखेगा और जो राइट में है वो लेफ्ट में। जैसे इधर क्या है, तीन पे है तो इधर नौ पे दिखेगा ये, ठीक है। लेकिन ऐसे कब तक याद रखेंगे हम और कितना याद रख सकते हो, थोड़ी दिक्कत हुई तो क्वेश्चन क्या होगा, तुरंत गलत होगा। तो आज जो हम पढ़ेंगे बहुत ज़्यादा अच्छी ट्रिक है और ट्रिक से ही पढ़ेंगे। तो देखिएगा क्या करना है आपको। अगर ऐसी कंडीशन होती है, क्वेश्चन आपसे बोल देगा कि दर्पण जो लगा हुआ है वो लंबवत लगा हुआ है या क्षैतिज। तो हम अभी डिस्कस जो कर रहे हैं वो लंबवत को डिस्कस कर रहे हैं। अगर लंबवत लगा हुआ है, लंबवत लगा हुआ है तो आपको क्या करना है, बारह में से घटा के उत्तर देना है। बारह में से घटा कर उत्तर देना होगा, उत्तर देना है। अब ये देखिएगा बारह को हम क्या करेंगे, अपने कैलकुलेशन आसान करने के लिए इसको हम बारह को लिखेंगे ग्यारह बज के साठ मिनट, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपके बारह में से घटा रहे हो, लेकिन ऐसा हम अपनी आसान बनाने के लिए कैलकुलेशन को हम इसको ग्यारह साठ लिखेंगे। तो जो भी आंसर होगा हमारा ग्यारह साठ में से घटा करके उत्तर देना होगा। अब ये देखिएगा अगर बारह से ऊपर की बात जाती है, बारह से अगर ऊपर की बात चली जाती है तो वो आपको चौबीस में से घटा के देने होते हैं, चौबीस में से घटा करके। तो चौबीस को क्या लिख सकते हो आप, तेईस साठ, तेईस बज के साठ मिनट। तो यही तो चौबीस है। तो देखिए ऐसा नहीं कि कुछ आप कंफ्यूज हो जाएं कि बारह को ऐसे क्यों लिख रहे हैं, बारह में से ही घटा रहे हैं, लेकिन अपनी कैलकुलेशन आसान करने के लिए हम इसको ग्यारह साठ भी तो बोल सकते हैं। ऐसे ही अगर ये कब करना है आपको, बारह से अधिक का टाइम दिया हो, जैसे बारह बज के कुछ मिनट हो रहा है तो आपको फिर जैसे आप बोलोगे कि बारह में से ज़्यादा हो रहा है तो घटाएंगे कैसे, तो आपको क्या कर देना उस फॉर्म में चौबीस में से घटा देना है। चौबीस का मतलब तेईस साठ होता है, ठीक है। चलिए अब इन क्वेश्चनों को डिस्कस करते हैं, इनको याद रखिएगा ग्यारह साठ और तेईस साठ को, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है और लंबवत का ही है, क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए, यदि प्रतिबिंब समय एक बजकर चालीस मिनट है, कितना है? एक बजकर चालीस मिनट हो रहा है, तो इस स्थिति में वास्तविक समय क्या होगा? अभी प्रतिबिंब में हो या वास्तविक समय हो, लेकिन करने का तरीका एक ही है। तो अभी ये पहले हम कंडीशन पहले ही पढ़ चुके हैं कि जो दर्पण लगा हुआ है वो कैसे लगा हुआ है, लंबवत लगा हुआ है। लंबवत लगा हुआ है तो लंबवत का मतलब है सीधे ऐसे लगा होगा दर्पण, ऐसे लगा होगा। तो आपको क्या बता दिया था, ग्यारह साठ में से घटा करके उत्तर देना है। कितने में से? ग्यारह साठ में से घटाकर उत्तर देना है। और आसानी से आप उंगलियों पर सॉल्व कर पाओगे, आसानी से उंगलियों पर। अभी देखिएगा एक बजकर चालीस मिनट है तो घटाइए, यहाँ बीस मिनट बचेंगे। अगर आप यहाँ ग्यारह में से एक घटा देते हो तो दस। अगर प्रतिबिंब समय एक चालीस है तो जो आपका जो वास्तविक समय होगा दस बजकर बीस मिनट हो रहे होंगे। ठीक है, ऐसे ऐसे बोल देता है कि वास्तविक समय, वास्तविक समय इतना है और दर्पण वाला कितना होगा। तो बस करना यही है, दोनों कंडीशन में आपको कंफ्यूज नहीं हो जाना है कि दर्पण के लिए कुछ अलग याद रखें और आप वास्तविक के लिए कुछ अलग याद रखें। जो इतना वास्तविक होगा वो दर्पण होगा, जो दर्पण होगा वो वास्तविक होगा। ठीक है, तो क्या करना है आपको ग्यारह साठ में से घटा करके ही उत्तर देना होगा। बात समझ में आई है। अब देखिए बारह में से कैसे घटा देंगे, बारह है, अब हमें घटाना है एक चालीस, तो इधर से माइनस नहीं हो रहा होगा तो इधर से एक घंटा इधर ले लेंगे तो साठ मिनट बनेंगे। साठ में से चालीस घटा दोगे तो बीस, यहाँ ग्यारह बचे तो दस। ठीक है, तो ये क्या थोड़ा टफ पड़ेगा। यहाँ क्या है ग्यारह साठ को याद रखिएगा, कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। उंगलियों पर देखते ही आप आंसर लगा दोगे कि इसका जो दर्पण है वो कैसा दिखेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला दूसरा क्वेश्चन आपके सामने देखिए, यदि किसी घड़ी में वास्तविक समय तीन बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है तो इस स्थिति में प्रतिबिंब समय क्या होगा। अब यहाँ वास्तविक दे दिया, पहले प्रतिबिंब दे रहा था, लेकिन हमें क्या करना है, दर्पण जो है हमारा कैसा लगा हुआ है, लंबवत ही है। तो अब ये क्या करना है आपको ग्यारह साठ में से घटा के उत्तर देना है। तीन पंद्रह, तीन पंद्रह को माइनस करिए ग्यारह साठ में से, ये पैंतालीस बचेगा। अगर ग्यारह में से तीन माइनस करते हो तो आठ बजेगा, तो कैसा दिख रहा होगा, आठ पैंतालीस का समय आपको दिख रहा होगा। ठीक है, बस ग्यारह साठ तेईस साठ को याद रखिएगा, बहुत आसानी से कर पाओगे क्वेश्चनों को। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है, यदि वास्तविक समय पाँच बजकर पैंतालीस मिनट हो रहा है तो इस स्थिति में प्रतिबिंब समय क्या प्रतीत होगा। तो बस सीधी सी बात है, ग्यारह साठ लिखें, कितना लिखेंगे, ग्यारह साठ, पाँच पैंतालीस माइनस करिए। बस कंडीशन याद रखनी है, प्रतिबिंब कैसा है, लंबवत है, लंबवत की कंडीशन पढ़ रहे हैं हम, ना कि क्षैतिज की। क्षैतिज की बात आगे करेंगे। अब माइनस करिएगा तो यहाँ पंद्रह बच जाएँगे, ग्यारह में से पाँच घटाओगे तो छः, छः बज के पंद्रह मिनट आपको प्रतीत होंगी। कब, जब पाँच बजकर पैंतालीस मिनट हो रहे होंगे और दर्पण जो है क्षैतिज, सॉरी जो लंबवत लगा होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन है चौथा, देखिए, यदि किसी घड़ी में छः बज रहे हों तो प्रतिबिंब समय क्या होगा? प्रतिबिंब समय क्या होगा? मैं तो सीधी सी बात है, ग्यारह साठ में से घटाना है। और यहाँ पर भी जो टाइप पढ़ रहे हैं हम वो लंबवत के ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। हर टाइप के क्या करने हमें तीन से चार क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब ग्यारह साठ में से कितने घटाओगे? छः घटाइए तो यहाँ तो पूरे साठ बचेंगे, यहाँ जो बचेंगे आपके पाँच बचेंगे। पाँच साठ का मतलब हो जाएगा छः बजे, छः बज रहे होंगे। छः बजे क्या होता है, देखिए ऐसे घड़ी में अगर जैसे बारह तीन नौ छः ऐसे छः बज रहे होते हैं, तो अब चाहे यहाँ लगा हो तो ये छः ही दिखेंगे आपको, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, ग्यारह साठ को याद रखिएगा। अगर इससे ज़्यादा समय होता है, जैसे मान के चलो उसने बोल दिया बारह तीस हो रहे हैं, कितने हो रहे हैं, बारह तीस हो रहे हैं, तो अब प्रतिबिंब कैसा बनेगा? तो अब इस कंडीशन में आप इसमें से तो घटाने से रहे ग्यारह साठ में से, अब कितने में से घटा देना है, तेईस साठ में से घटा देना है। तेईस साठ में से घटाइए तो तेईस साठ में से घटाएंगे बारह तीस, तो ये तीस बचेंगे या ग्यारह, तो ग्यारह बजकर तीस मिनट आपको दिखेंगे। बस ये देखिएगा बारह से ऊपर का समय है वो आपको तेईस साठ यानी चौबीस में से घटा देना है, और बारह से नीचे का समय है वो ग्यारह साठ यानी बारह में से घटा देना है। चलिए अगला देखते हैं। देखिए अब आगे जो हम डिस्कस करेंगे क्षैतिज। क्षैतिज का मतलब है ऐसे लिटा के लगा देगा, और क्षैतिज ये दर्पण बोल देगा, क्षैतिज दर्पण में कैसे लगा हुआ है, या इसी को जल प्रतिबिंब भी बोल देगा, जल प्रतिबिंब, जल प्रतिबिंब बोल देगा, ठीक है। नीचे ही तो वाटर होता है। अब यहाँ देखिएगा इसमें क्या होता है, लेफ्ट राइट चेंज तो यहाँ होते थे, यहाँ अप और डाउन, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, अप डाउन चेंज होते हैं, अप और बॉटम भी बोल सकते हो आप, अप बॉटम चेंज होते हैं। तो अब इस कंडीशन में क्या करना है आपको, आपको जो उत्तर देने हैं वो अठारह तीस में से घटाकर, अठारह तीस में से घटाकर, बस दो याद रखिएगा, ग्यारह साठ अठारह तीस, उंगलियों पे आएंगे क्वेश्चन, उंगलियों पे बस देखते ही आंसर लगा दोगे कि क्षैतिज है तो अठारह तीस, अगर लंबवत है तो ग्यारह साठ। कैसा भी क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में आसानी से कर पाओगे आप, बहुत अच्छी ट्रिक है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्षैतिज का है, ठीक है, क्योंकि क्षैतिज अब हमें समझाया तो क्षैतिज का है। पांचवा क्वेश्चन है, यदि प्रतिबिंब समय दस बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है तो इस स्थिति में वास्तविक समय क्या होगा? तो क्या बता दिया है, अठारह तीस में से घटाना है साहब, दस पंद्रह का समय है, दस पंद्रह का घटाइए तो ये पंद्रह बचेगा, यहाँ बचेगा आठ, तो आठ बजकर के पंद्रह मिनट आपको दिखाई देंगे प्रतिबिंब में। अगर प्रतिबिंब समय इतना है तो वास्तविक समय ये होगा, या फिर वास्तविक समय इतना है तो प्रतिबिंब समय ये होगा। बच्चा है वो आगे पीछे कुछ भी बोल दे, लेकिन आपका जो टारगेट है वो अठारह तीस में से घटा करके उत्तर देना होगा, ठीक है। आसानी से कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आसानी से सॉल्व करोगे, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, बस आप देखते ही लगा दोगे कि इसका आंसर क्या आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा और बताइए। देखिए छठा क्वेश्चन है आपके सामने, यदि प्रतिबिंब समय दस बजकर बीस मिनट है हो रहा है तो इस स्थिति में वास्तविक समय क्या होगा? वास्तविक समय क्या होगा? और ये भी क्षैतिज का ही है, क्षैतिज का, ठीक है। अगर क्षैतिज बता रहे हैं तो क्षैतिज का, क्षैतिज का मतलब ऐसे लगा होता है, ठीक है। अभी क्या करना है, अठारह तीस से घटाकर ही तो उत्तर देना है, तो दस बीस माइनस करिए, यहाँ दस बचेंगे, यहाँ आठ, तो आठ बजकर के दस मिनट आपको प्रतीत होंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए सातवां क्वेश्चन है आपके सामने, यदि वास्तविक समय ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट हो रहा है, इस स्थिति में प्रतिबिंब समय क्या होगा? और ये क्वेश्चन में बोलता है, हमने तो क्या टाइप बाई टाइप पढ़ रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन में बोल देगा कि जो मिरर है या दर्पण है वो क्षैतिज है या लंबवत है, तो लेकिन हम क्षैतिज की बात कर रहे हैं यहाँ, ठीक है। तो अब क्या करना है हमें, सीधी बात है, अठारह तीस में से घटा के उत्तर देना है। टाइम हो रहा है ग्यारह पच्चीस, माइनस करिए तो ये बचेगा पाँच, और यहाँ ग्यारह अठारह में से ग्यारह घटाओ तो सात, सात बज के पाँच मिनट हो रहे होंगे कब, जब आपके ग्यारह पच्चीस का जो समय दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि प्रतिबिंब समय बारह बज रहे हैं तो इस स्थिति में वास्तविक समय क्या होगा? तो सीधी बात रखिएगा, अठारह तीस में से घटा के उत्तर देना है, बारह बज रहे हैं, घटाइए तो छः तीस का समय दिखाई देगा। कितने का? छः तीस का समय आपको दिखाई देगा, ठीक है। अभी क्वेश्चन ऐसे दे देता कि बारह पैंतालीस हो रहे हैं, कितने हो रहे हैं? बारह पैंतालीस, थोड़ा यहाँ ध्यान दे लीजिएगा, कितने बारह पैंतालीस हो रहे हैं, तो हमें घटा के उत्तर कितने में से देना होता है? तीस में से। तो अब बारह पैंतालीस को कैसे माइनस करेंगे? अब देखिए तीस में से तो ये माइनस नहीं होगा, तो यहाँ से एक घंटा इधर कर देंगे, एक घंटा इधर कर देंगे तो ये साठ मिनट, साठ का साठ और तीस कितने हो गए? नब्बे मिनट। नब्बे में से पैंतालीस घटाओगे तो पैंतालीस बचेंगे। अब एक घंटा यहाँ से चला गया, यहाँ कितने बचे? अब सत्रह, सत्रह में से घटाओगे तो पाँच, पाँच बजकर पैंतालीस मिनट होंगे। अगर माइनस नहीं हो रहा होता तो ऐसे कैरी ले लेते हैं। बस याद रखिएगा अठारह तीस, अगर लंबवत लगा हुआ है तो ग्यारह साठ, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो शेयर और लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।